हमारे हिमाचल निर्वाता डॉक्टर येश्विन प्रमार का सपना था कि हिमाचल प्रदेश पूरे भारत वश्च का फुरूट बोल बने क्योंकि यहाँ पर चाहे वो टेंपरेट फूट की बात हो टॉपिकल फूट की बात उसकी अपार संभावनाएं हमारे प्रदेश में थी उन्हें पता था कि यहां पर आपके सीमित आपके खानिश्पदार थे मिन्रल वैल थे और इंडस्ट्र सेक्टर का वी एक सीमित क्षेत्र में ही विकास हो सकता था और हमारे प्रदेश में लगबग 60-70 लोग क्रिशिक शेत्र से संबंदित है तो इस शेत्र को प्रात्निक्ता हर सरकार में मिली है लेकिन वर्तमान सरकार के कारेकाल के दौरान कुछ जैसा निगी ये ने कहा कुछ कम्या विशेश दूप से नजरा रही है जो इस प्रस्ताव के माध्यम से मैं सरकार से आग्रह करूँगा कि इन कम्यों को दूर करे विशेश तुम से मैं अगर अपने क्षेतर की बात करूँ क्योंकि हमारा सेभ भावले क्षेतर है जहां समस्त हमाचल ब्रदेश में horticulture sector में जैसे मैंने पहले कहा अब बार संभावना है चाहे वो संत्रों की बात हो चाहे सिट्रस फूर्टव की बात हो चाहे सेव की बात हो लेकिन जो पहचान पुरे हमाचल ब्रदेश में पुरे राष्टर में है वो एपल स्टेट के रूप में है और हमारे छेतर का मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ा योगदान जो पांच हजार करोड की आर्प की इस एपल इंडस्ट्री की बनी है उसमें निरंतर सरकारों का बहुत बड़ा योगदान रहा है जो वरतमान सरकार ने जो हमारे को 1980 के किसान को मिला करता था क्योंकि हिमाचल उन पाहिनर स्टेट्स में जहां पर लैंड सीलिंग एक्ट लागू हुआ था हमारे प्रदेश में पहारी क्षेतर है और यहां पर मैं समझता हूँ जो आपकी जमीनों की भी एक सिमित आपके पास मैं समझता हूँ जगाए है उसमें मैं समझता हूँ नप्य प्रतिशत जो हमारे किसान और बागवान है वो आपके लगू और सीमान किसान आते है पिछले दिन ही जो मेरा प्रशन भी स्विधानसवा में लगा था दो रोज पहले उसमें यह उत्तर सरकार की तरफ से आया कि हमने जहां फुखुन नाशक की इत द्वारा दिया जाता था अब हमने डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर करने का निर्ने लिया है और यह निर्ने शायद मार्च के महिने में ले लिया गया था क्योंकि पूरे जो हमारा स्प्रेंग सीजन होता है लगब कोई साथ से आठ सप्रेज वर्ष में होती है अभी तक अभी तक कोई भी मैं समझता हूँ एक भी किसान बागवान को डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माद्यम से जो राशी मिलनी थी वो मिली नहीं जो उसमें पैमाना रखा गया है उसकी अनुसार भी जो प्रती भीगा एक किसान बागवान को जो आपको इसमें अलुदान मिलेगा वो मात्र 500-320 रुपे के आसपास है पूरे वर्ष में जहां मैंने पहले का साथ से आठ आठ आपकी स्प्रेज होती है और जो सबसे सस्ता आपका फुफू नाशक के बैविस्टीन है उसकी कीमत भी लगबक कोई 500 रुपे के आसपास होती है अगर हमने एक स्प्रे होगी आप कुछ समसकते हैं आप खुद बागवान है मेरा इसमें यह सुझाव रहेगा यह डीबीटी की स्कीम भी जब तक यह लागून यूती चलती रहे और माने मुख्य मंत्री ने जब पीछे यह उपचनाव हमारे क्षेत्र में हो रहे थे उन्होंने भी इस दिरने को जन हित में किसान और बागवानों के हित में रुव्यू करने की घोशना की थी अब तो वैसे भी आपका पूरा जो स्प्रे का सीजन है खतम हो चुका है अगले साल फिर प्रारम होना है हमारा यही मांग रहेगी कि पुन जैसे पहले आपको डारेक्ली होटी कल्चर प्रभा जैसे मैंने कहा तीन सो उर्पे क्या सपास का नुदान मिलेगा और मैं दाविस इस बात को कहता हूं कि हिमातिल प्रदेश में अधिकतर जो आपके किसान बागवान है और विशेशुप से मैं अगर अपने से भावले क्षेतर की बात करूं लगबक 50% से क्या सपास आप कैस स्टापित हो इस वर्ष भी आपने देखा होगा सेप्टेंबर महिने तक मारी मार्केट जो सेथ की थी बहुत न्यूंतम स्थर में थी और उस दौरान मैं समझता हूं बहुत सस्ती सस्ती दरों पे आपके लदानियों ने आपके आड़तियों ने आपके बागवानों का शो सेटर में यह अन्य जहां पर इस तरह की संभावना है हम अपनी मंडियों के साथ स्टोर का निर्मान करें यह समय के आवश्रकता है खड़ा पत्थर महारा बहुत सेंट्र लोकेट जगा है और एपिडा के माध्यम से जो तीन स्टोर सेक्शन होए थे चुरा में बतली कूल म खड़ा पत्थर में जिसका मुई भी साइन हो गया था उसमें से दो का उसकी स्विक्रिति मिल चुकी है लेकिन अभी तक यह खड़ा पत्थर का आपका लंबेपड़ा है इसमें भी मिरा अगरे रहेगा सरकार से इसको भी शीगर तीशीगर इसकी भी सिवक्रिति प्राप् निकता भी उसमें लगते क्योंकि सीए स्टोर का भी जो कारे होना है और ग्रामिन क्षेत्र के अधारबूत धांचे को स्रिद्ड़ करने के लिए होना है यह एक माध्यम हो सकता है आपके 1134 टोर के होटिकल्चर प्रोजेक्ट के माध्यम से आपके नए तीन सीए स्टोर है बागी है जहां पर पहले इस और काम किया गया है आप इस और काम करें साथ इसाथ जो बेमौसमी बरफबारी ओला वरिष्टी से जो क्षती हुई जो आज भी प्रशन लगा था लगबकोई 341 क्रोड के आसपास की क्षती पूरे प्रदेश में हुई है जिसमें से उप्चुनाव के बाद जब यह तो नुवंबर महिने की बात है कुछ आपके दिकारी केंदर से आये थे और वो खड़ा पत्थर में साराज का जो नुकसान हुआ है आपके अपरेल के महिने का उसका नुवंबर में उसका आंकलन कर रहे थे तो मैं सोच रहा था कि इस उप ठादों क्या उश्रकता है क्योंकि कुछी समय के बाद बरफबारी मारी प्रारंब हो जाएगी अभी विमारी बारा बत्ती सोला जो बहुत ही मत्तपून हमारी आपका फटिलाइजर है वह अभी उपलब्द नहीं है सारे आपके जित्ते हिमफेट के डिपूज है हमारे से भावलिक शेत्र में यो खाली पड़े है उसको भी उपलब्द करवाने का आपसे आगरे रहेगा साथी साथ जो कीमतों में बहुत भूतरी हुई है लगबग आपका इफको का ही ये बारा बत्ती सूला का ही कोई 250 सी रपे के आसपास भूतरी हो चुकी है आपके 15 15 सुफला खात की लगबग को 170 पे के आसपास की भूतरी हो चुकी है पुटाश में भूतरी हो चुकी है इसमें भी केंदर सरकार से प्रदेश सरकार के माध्यम से पत्रा चार हो क्योंकि हमारा पहारी क्षेत्र है किसी ना किसी रूप से हमारे पहारी क्षेत्र में रियायते मिले इस भी जो packaging material जो हम use करते हैं अपने सेव के विपनन में 20-25 प्रतिशत का इजाफा हुआ उसमें सिंतुष्टी नहीं मिली तो भी हाल में ही GST के माध्यम से लगभग जो आपको आपका जिसके माध्यम से जो raw material होता काटन के लिए उस पे पहले आपका 12 प्रतिशत GST लगता था एक अक्टूबर के बाद वो 18 प्रतिशत हो चुका है आने वाले समय में आपके और काटन प्राइसेज में इजाफा होगा इसी तरह से जो anti-hill nets होते हैं उस पर भी 5 प्रतिशत के आसपास पहले GST लगता था लेकि कि वर्ष 2022 भी आ रहा है और 2022 में मारी IB दुगनी होनी हो तब होगी जब सरकार इन बातों को लेकर कदम उठाएगी साथी साथ मैं समझता हूं जैसे मैंने पहले कहा यहाँ पर मारे जो मारे क्षेत्र में anti-hill nets के इलावा जो anti-hill guns भी लगी है जो हमारे नीजी लोगों ने ल बात करूं हमारी चार जगा anti-hill guns लगी है बागी में लगी है रतनाडी में लगी है कल्भोग में लगी है मासूब बानकुफर में लगी है इसको भी department टेक ओवर करें क्योंकि तीन गंज आपकी ऑलरी होटिकल्चर डपार्टमेंट के पास है एक हमारी मडावक चुपाल में लगी है इन हेल गंस की रुपेर मेंटेनेंस इनका मैं समझतान को अपरेशन इनके ऑपरेशन आपके होटिकल्चर युभा के अधीन हो ये भी मेरा मंत्री जी से आगरे रहेगा होटिकल्चर मारा बहुत इंपॉर्टन सेक्टर है और इसी के माध्यम से अगर हम अगर रोड़क्शन की बात करेंगे लगभग कोई 65-70 के आसपास उत्पादन होता है एक होटिकल्चर कॉलेज हमारे क्षेतर में स्थापित हो ये भी बहुत महत्तपूर्ण है और पहले जैसे हमारे विरिष्ट माद्मिक पार्शाला में होटिकल्चर सब्जेक्ट आपको हो गया है उसको पुन प्रारम करना बहुत जरूरी है क्योंकि हर व्यक्ति को सरकारी रोजगार मिले ये संभव नहीं और हमारे क्षेतर में ये विकल्प बहुत अच्छा बन चुका बलकि चुनाव के दौरान हमारे एक विरिष्ट पत्रकार आये थे वो पूछ रहे थे कि आपके चेहतर में पronics किस मस्या नहीं क्योंकि हमारे साथ लगता उतरा खंड्का यह वहाँ पर गाऊं के लोगों कर दिया है और कोई कोई माइग्रेशन हमारे क्षेत्र से हुई नहीं आने वाले समय के लिए ये इंडस्ट्री हमारी और्टिकल्चर इंडस्ट्री मजबूत हो इसके लिए सरकार प्रयास करें विभाग प्रयास करें